जय हिंद, नमस्कार, वंदे मातरम। दोस्तों कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे ही होंगे। तो गाइस एक नए वीडियो में आप सभी साथियों का स्वागत है। तो गाइस जैसा कि आप लोगों को पता है कि polytechnic एंट्रेंस एग्जाम 2022 का एडमिट कार्ड रिलीज हो चुका है। तो कुछ साथियों को यहाँ पर एडमिट कार्ड निकालने में प्रॉब्लम आ रही थी, तो वो प्रॉब्लम काफ़ी हद तक सॉल्व हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपना एडमिट कार्ड अपने ही मोबाइल फ़ोन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा। जो भी साथी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए होंगे है ना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बगल वाली बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो आइएगा साथी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सिंपली से आपको आना है गूगल क्रोम पर और टाइप करना है jeecup. jeecup जैसे ही गाइस आप टाइप करेंगे आपके सामने गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा और आपको admissions dot N I C dot in वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने गाइस कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। उसके बाद गाइज आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना है। स्क्रॉल करने के बाद गाइज आपको यहाँ पर दिखेगा, तो गाइज यहाँ पर आपको कैंडिडेट एक्टिविटी बोर्ड दिख रहा होगा। उसके नीचे गाइज आपको download admit card of jeecup 2022 दिख रहा होगा। सिंपली से गाइज आपको इसी पर क्लिक कर देना है और जैसे ही गाइज आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने गाइज कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। अब आपको क्या करना है गाइज, अब आपको यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, सिक्योरिटी पिन डाल देना है गाइस। उसके बाद साइन इन पर क्लिक कर देना है। गाइस यहाँ पर मैं आपको है ना एप्लीकेशन नंबर डीओबी डालकर दिखा देता हूँ। एज अ सिक्योरिटी पर्पज में किसी का पर्सनल डाटा शेयर नहीं कर सकता हूँ गाइस, ठीक है। उसके बाद गाइस जैसे ही आप साइन इन पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा गाइस। अब गाइस आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर देना है गाइस। जैसे ही आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे आपको यहाँ पर दिखेगा guys view download admit card. Simply से गाइस आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा, ठीक है। उसके बाद गाइस यहाँ पर थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर गाइस आपको दिख जाएगा, देखिएगा गाइस यहाँ पर बाकायदा लिखा गया है डाउनलोड एडमिट कार्ड। सिंपली से गाइस आपको इसी पर क्लिक कर देना है और जैसे ही गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे है ना, आपके सामने देखिएगा लिखा गया है है ना ओपन। तो गाइस सिंपली से आपको इस पर क्लिक कर देना है और जैसे ही गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। और अगर गाइज कुछ प्रॉब्लम आती है तो गाइज आपको क्या करना है, सिंपली से गाइज ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको सिंपली से डेस्कटॉप साइट वाले ऑप्शन पर ऐसे टिक कर देना है, ठीक है। तो गाइज ये देखिएगा आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुका है। मात्र दो मिनट के अंदर ही गाइज आप लोग अपना भी एडमिट कार्ड इजीली डाउनलोड कर सकते हैं अपने ही मोबाइल फोन से। तो गाइज ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी तरह की और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और गाइज आपको बता दें कि इसी चैनल पर आपको कंप्लीट polytechnic एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट करा रहा हूं, तो सभी साथी चैनल को जरूर विजिट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।